दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तयार इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महंगा बढ़ सकता है बहुत ही दिल्चस मैच होना चाहिए ये अब तो एक रोमान्चक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर नए गेन के साथ और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड पूरे जोश और आत्मविश्वास के साथ ये आये सलामी बले बाज दर्शक उनका पूरे जोरो शोरो से स्वागत करते हुए तेज गेन बाज को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ मानों सिर्फ चौको और छको में ही दिल्चेस्पी रखते हैं ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रंद यह एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे ओह खीच के मारा है गेन गोली की तरह सीमा रिखा के उस पार जाती हुई दर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रंद और दूसरे शोर पे भी तेज गेन बास को ही लाया जा रहा है बल्ले बास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका फील्डिंग में परिवर्तन इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे खुबसूरट शोट और चार रं गेन बास के छक्के छुडाते हुए बाल सीधे बाउंडरी रेका के उस पार बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शोट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में हैं बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठें एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे उठा के खेल दिया है खुबसूरत शोट और यह सीधा बाउंडरी के पार ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद बल्लेबास की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेंदबास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का इस आक्रामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहाँ उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चुका बहुत ही बड़िया साजेदारी गेंदबाजों को विकेट लेना ही होगा अगर इस मैच में बरकरार रहना चाते हैं एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी लाइन और लेंक मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते ये बहुत ही बड़िया सिक्स चलिए देखते हैं कि अगली गेंद स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी खतरनाक गेंद और सीधा बल्लेबास के शरीप में लगी टीप पॉइंट पे फिल्डर लगाया है कप्तान ने ये बॉल तो लगी होगी उनको जो मदद इस गेंद बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा या जवाब शोर्ड एक पल में लगा के गेंद बल्ले से लगी और दूसरे ही पल में बाउंडरी के उस पार चार रन फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है और यह चार रन खूपसूरत तक्नीक का प्रदर्शन जिस तरह की शॉट पिछ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंद बास अक्सर बल्लेबास बैक फूट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं यह इनकी दिशा को थोड़ा समझ के खेलना होगा यहाँ उटा के खेल दिया है शानदार बल्लेबाजी और यह चेरन यह एक ऐसे बल्लेबाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेंड कहां मारेंगे बिल्कुल चक्ना खा गए हैं वहाँ रड़ेग बढ़ानी की कोशिश में निराश लग रहे हैं वहाँ मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझें जो अपने फीस पे ही खड़े है शोट गेंड बास के पुरे अकड को चक्ना चूर करती हुई छेरन तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे पूरी तरह मिस किया वहाँ विल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहाँ यह शोट खिलने की लगता है अपनी गावरता खो बैठे ओ ऐसा लगता है गेंड को देखा ही नहीं वहाँ पर इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंड बाजी करनी होगी यहाँ बहुत ही बड़िया शोट बहुत ही बड़ा सिक्स जाने जाते हैं यह बल्ले बाज ऐसे शोटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेंड कहां मारेंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुत ही अच्छा अर्दशा तक काफी दिनों से यह फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज यह बहुत अच्छा महसूस कर रहे होंगे बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपायर नॉट आउट देते हुए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर मौजूद खेल दिया है गाप में और यह एक राए जिस तरह आजकल स्पिनर की दुलाई करते हैं यह क्या लगता है आपको कितने चक्के मारेंगे इस ओवर में पहुत ही बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं फील्डिंग में परिवर्थन एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे हवा में उठा दिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहां फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौझूद उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बदकिस्मत रहे हैं वहां बॉल सीधा फील्डर के हाथ पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है एक्वास बोलर्स की इनोंने फिजियो को बुलाने की आवशक्ता हो सकती है बैट्समन घायल इनकी धीमी गतिकी गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पारी यहीं समाप्स हो सकती है वाह बड़ी ही तेज गतिकी गेन थी निराश लग रहे है वहाँ मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो अपकी फीज नहीं खड़े है उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई सदेह नहीं था कि यह छे रन है इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन दिल खुश कर दिया इस पारी से बहुत ही बढ़ी अर्दशतक फील्डिंग में परिवर्थन एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके है लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी पॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बाउंडरी लाइन के पार छे रन चलिए देखते हैं कि अगली गेंस स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका ये एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बल्ले बाज की आँखे तो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेन बाज के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे लाइन और लेंग मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते ये बहुत ही बढ़िया सिक्स और दूसरे शोर पे भी तेज गेन बाज को ही लाया जा रहा है बहुत ही अच्छी रन नी थी यहाँ बल्ले बाज को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर लगाया है उटा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और ये छे रन बहुत ही बढ़िया साजेदारी गेन बाजों को विकेट लेना ही होगा अगर इस मैच में बरकरार रहना चाते हैं इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छकके ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहा मारेंगे शोट गेन बास के पूरे अकरड को चकना चूर करती हुई छे रन बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शोट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा ना बैठे बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी अहां यह शोट खिलने की लगता है अपनी एका ग्रता खो बैठे निराश लग रहे हैं वहां मेरी माने तो अपने आपको खुश किसमत समझे जो अब इक वीज़ पे ही खड़े है बहुती बड़िया शोट बहुती बड़ा सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शोटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है फील्डिंग में परिवर्तन एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे भेलारां तेजी से लेते हुए इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूजबूच और नियंतरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ बहुती बड़ा सिक्स मानो कह रहे थे के जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं फील्डिंग में परिवर्तन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है हवा में उठा तिया है और यह छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे एक बड़ा शॉट तो ओवर का लगा चुके हैं लेकिन अब उन्हें इस पारी को एक लंबी पारी में तब्दील करने की कोशिश करनी होगी उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका अब जो इन्होंने अपनी सेंचुरी पूरी कर ली है यहाँ पे इनके पास एक मौका है एक और बड़ा स्कोर बनाने का चलिए देखते हैं कि अगली गें स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी बड़ी अटाइमिंग एक रन असानी से पूरी किये जा सकती है और बल्ले बास दो रन का कॉल देते हुए बहुत ही बड़िया फिल्डिंग का प्रदर्जिंट टीप पॉइंट पे फिल्डर लगाया है कप्तान ने कोई गल्ती नहीं करते हुए यहां पे और एक बहतरीन कैच निवाश होकर प्रदर्जिंग की तरफ लाटते हुए जो मदद इस गेनबास को इस शोर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरेट एंड होगा हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और यह आउट बल्लेबास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए थे बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां यह शोर्ट खेलने की लगता है अपनी एकागरता खो बैठे उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है निराश लग रहे है वहां मेरी माने तो अपने आप को खुश किसमत समझे जो बेप्रीस पे ही खड़े है बहुत ही खतरना गेम लगता है रिट्म केज के पास चाके लगी होगी डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राय नहीं था कोई संदेह नहीं था कि ये छे रन है फील्डिंग में परिवर्तन इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने पतरना गेम और सीधा बल्लेबास के शरीप पे लगी इसी के साथ पहले इनिंग्स की समापती ये देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रन नीती के साथ आते हैं बल्लेबास यहाँ इससे चेस करने और ये आ रहे हैं दो अम विकेट समाल के खेलना होगा यहाँ मैच एक बहुती रोमांचक मोड पर है दूसरी ओवर की शुरुआत यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है दोनों टीमों के प्लेयर एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए और इसी को कहते हैं जेंटिल्मेंस गेम करुकल करूसरे करथे का यहाँ तो यहुआ जना है कल्टमें तो मैच घुआ प्युराव और यह चाँ warto